दूध की मलाई खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है। वही खाने के अलावा इसका इस्तेमाल स्किन के लिए भी किया जाता है। बता दें कि यह एक नेचुरल मॉइस्चराइजर के रूप में काम करता है। इसके इस्तेमाल से निखरी त्वचा पा सकते हैं। हालांकि कई लोग दूध की मलाई को निकाल कर फेंक देते हैं, लेकिन आप इसका इस्तेमाल कर फेस पैक बना सकते हैं। इन्हें चेहरे पर लगाने से आप खूबसूरत और निखरी त्वचा पा सकते हैं। ऐसे में अगर आप सर्दियों में ग्लोइंग स्किन पाना चाहते हैं तो चेहरे पर मलाई का फेस पैक जरूर लगाएं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सर्दियों में ग्लोइंग स्किन पाने के लिए आप मलाई का इस्तेमाल कैसे करें। चलिए जानते हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पहला है, आप मलाई में शहद मिलाकर लगा सकते हैं। शहद और मलाई का फेस पैक फायदेमंद साबित हो सकता है। इसे बनाने के लिए एक बाउल में एक चम्मच मलाई ले, इसमें एक चम्मच शहद मिक्स करें। इन दोनों को अच्छे से मिला लें। अब इस फेस पैक को चेहरे पर लगाएं और कुछ देर के बाद गर्म पानी से धो लें। इसके बाद चेहरे पर मॉइस्चराइजर अप्लाई करें। दूसरा है कि आप मलाई में हल्दी मिलाकर लगा सकते हैं। बता दें कि हल्दी औषधीय गुणों से भरपूर होती है। इसके इस्तेमाल से स्किन चमकदार हो सकती है। इस फेस पैक के इस्तेमाल से मुहासों की समस्याएं कम हो सकती है। इस फेस पैक को बनाने के लिए एक बड़ा बॉल में एक चम्मच मलाई ले, इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर और गुलाब जल मिक्स करें। इस फेस पैक को अपनी त्वचा पर मसाज करें। करीब 20 मिनट के बाद इसे पानी से वॉश कर ले। तीसरा है, आप मलाई के साथ बेसन मिलाकर लगा सकते हैं। अगर आप डेड स्किन से छुटकारा पाना चाहते हैं तो बेसन और मलाई का फेस पैक का इस्तेमाल ज़रूर करें। इस पैक को बनाने के लिए एक बड़ा चम्मच मलाई, एक बड़ा चम्मच बेसन और आधा चम्मच अखरोट का पाउडर मिलाएं। इस मिश्रण को अच्छी तरह से फेंटें। अब इस पैक को चेहरे पर लगाएं और सूख जाने के बाद गुनगुने पानी से चेहरे को साफ कर लें। चौथा है, मलाई के साथ नींबू और संतरा मिलाकर लगाएं। अगर आप दाग धब्बों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो यह फेस पैक आपके लिए काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। इसे बनाने के लिए एक छोटे बॉल में नींबू का रस, संतरे का रस और मलाई डालें। अब इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिलाएं। इसे अपने चेहरे पर लगाएं और सूख जाने के बाद साफ पानी से धो लें। विंटर में स्किन को ग्लोइंग और सॉफ्ट बनाना है तो मलाई का इस्तेमाल ज़रूर करें।